यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानी भवती भारत अभ्यूता धन धर्मस्य तदाप मान स्रीजाम महम इस श्लोक में भगवान श्री कृष्ण ने हमें बताया है कि जब दुनिया संकट में होती है तो उसे सही मार्ग पर लाने के लिए कोई कदम उठाया जाता है आज हमारी प्रित्वी एक ऐसे ही संकट से जूज रही है प्लास्टिक प्रदूशन भारत तेजी से प्रगती कर रहा है लेकिन प्लास्टिक की अत्याधिक उप्योग ने हमारे पर्यावरन को नुकसान पहुचाना शुरू कर दिया है हमारी देश में प्रतिवर्ष लाखो टन प्लास्टिक कच्रा उत्पन होता है दिल्ली की गलियों से लेकर मुंबई के समुद्र टत्तों तक प्लास्टिक हमारे जल, हवा और मिटी को प्रदूशित कर रहा है यह ना केवल जानवर और पक्षियों के लिए हानिकारक है बलकि हमारे स्वास्थ, अर्द व्यवस्था और साममगर जीवन की गुण्वन्ता को भी प्रभावित करता है प्लास्टिक में मौजूद रसायन हमारे जल स्त्रोतों में घुलकर हमारे बोजन और जीवन में सम्माहित हो रहा है प्लास्टिक में प्लास्टिक की बोटले और फैले पर जगा फिक्रे हुई है जिससे ना सिर्फ जांदर बुमार पढ़ रहे हैं बलकि खेतों की खुण्वन्ता भी कम हो रही है आपको जल से जल एक थो समधार निकालना ही होगा परना आप अपने बच्चों का पालन फूंशन असानी से कैसे करेंगे प्लास्टिक की खुण्वन्ता प्लास्टिक की फैली रहती है सब्सक्राइब है इसके उतकी सेहत बच्छ कुछ रही करेंगे हमें न कीवेट खुटों को साफ करना है बलकि खुटों को साफ करने के साथ खाट प्लास्टिक को ताने खिलेक सही यूच्छ ना भी बनानी होगी आप सभी की बाते सही ही हैं मैंने आपकी समच्छाओं को सुना है चलिए बंचायद मवल में बैठकर इसके पर बुष्टार से सब्सक्राइब है अब हमने यहां अपनी समच्छाओं बताई है अब बिल्कतर लेक्शना होगा दीज समच्छा का समचान कैसे निकाल शकते हैं आपकी सिस्क्छाओं बहुत मैं बोढ़ना जाने ना तरफ़ पाई जी कबढ़े मैं बोलना जोगा कम प्लास्टिक कई पर समधार में ना मन कोषे जा रहे हैं और हमें जल्ब ये जल्ब एक भूस समधार में कारना होगा तonneकkek與 फ्लास्टिक के ल Organisation के फेले और फोस्टों के वज़े से हमारे खेसों की उन वन तक हो रहे हैं और हमारी जानवर भी उने खाकत बिमार हो रहे हैं, जिससे हम पिचारेगरी लोग को बहुत सारा खर्चा उठाना पड़ा है। जिससे लोग असारा को बहुत है है जिससे हम प्लास्किक अपड़त को सांव कराने के सांव प्लास्किक तरिष्टा भावो के भारे में भी बता सकते हैं। जिससे लोग असारा कुछ तक एच गर उपना हो जाएगा और फिर उपने देशने में, इसी के साथ हमें क्वाहूं की समय अभ्यान की सिरू करना होगा। आप सबी ने बहुत मैंस्व और बिल्गों को उठाया थे। आपके शुषाओं को जान में रखते हुए, हम फोस्योजनाएं बनाएंगे और तक शुषाओं करने शुरू करने होगा। अब एक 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 समस्या का समाथ हाँ निकालना होगा। है नावाद ज़िव, हम फमिल्गे शुषाओं करने शुषाओं करने शुषाओं करने होगा। कि अधरे बनाएंगे !